एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करें Icmai के बच्चों के लिए। तो जैसा कि एक कॉमन प्रॉब्लम आज के एग्जामिनेशन में बच्चों को बहुत देखने को मिला, यह वीडियो हर बच्चों के लिए है, हर अपकमिंग बच्चों के लिए है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नया तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लीजिएगा। बहुत मेहनत लगती है, बहुत दिल से आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, बहुत सोच के। तो देखिए, बच्चों को बोला गया था पंद्रह मिनट उन लोग को रीडिंग टाइम मिलेगा, पर आज का एग्जामिनेशन में, ऑनलाइन एग्जामिनेशन में CMA दिसंबर 21 का, वो बोले सिर्फ इंस्ट्रक्शन पढ़ने के लिए दस मिनट दिया गया सर, हम लोग को और कोई टाइम नहीं मिला, सीधा हम लोग क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस पे आ गए, मतलब एग्जाम देने लग गए। कोई टाइम एक मिनट भी नहीं दिया गया हम लोग को कि आप प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर को पढ़ो, जो आपका एग्जाम पेपर है उसको पढ़ो, कोई टाइम नहीं मिला सर, सिर्फ इंस्ट्रक्शन में टाइम गया और कुछ टाइम नहीं। इस पर बात करते हुए बहुत ह्यूज बात चल रही है पूरे सोशल मीडिया पे कि क्यों ऐसा हुआ। CMA बलविंदर सर ने तो बोला था कि पंद्रह मिनट का टाइम आपको मिला जाएगा पढ़ने के लिए क्वेश्चन पेपर, तो ऐसा क्यों हुआ सर? बच्चे बहुत ही आज के एग्जामिनेशन से अपसेट है और बच्चे ने बहुत ज़्यादा आज प्रॉब्लम के साथ अपना पेपर सॉल्व किया है। कितना कोई का क्वेश्चन छूट गया, कितना कोई का प्रॉब्लम्स रह गया, मैं बता नहीं सकता बच्चा। इतना प्रॉब्लम आप लोग फेस करके एग्जाम दे रहे हो, फिर भी जो ऑफिशियल्स है जो वो समझ नहीं रहे, वो हर चीज़ों को दबा दे रहे हैं। यहाँ तक कितनी आवाज़ों को दबा पाएंगे वो, कितनी आवाज़ों को? मेरी आवाज़ है और भी बहुत टीचर है, मेरी आवाज़ों को दबा पाएंगे और कितने लोगों को दबा पाएंगे? आइए हम देखते हैं कितने लोगों ने इस बारे में बात किया है। CMA स्टूडेंट्स ने लिखा है, today fifteen minutes were not given for paper reading, those minute were for reading instruction. देखिए, बोल सकता है बच्चा, या बोल रहा है ना कि पंद्रह मिनट उनको पेपर पढ़ने को नहीं मिला और उनको सिर्फ रीडिंग को मिला। Section B was totally one liner और two liner answer and definition, no MCQ, no blank number, no blank, no matchups. Section C was fifty percent theory, type journal entries and all. All BRS is not syllabus. मतलब क्वेश्चन तक सिलेबस से नहीं आया आपका। होप सो पता नहीं कल का एग्जामिनेशन में क्या होगा। डरिएगा मत बच्चा, मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ। आप पहली बात तो सुन लीजिए, आज आपको इंस्ट्रक्शन का टाइम दे दिया गया, कल आप पहले जब बैठ जाओगे तो आप हर कुछ छोड़ छाड़ के जाए भाड़ में दुनिया जाए सब कुछ, आप अपना क्वेश्चन पेपर रीड करोगे। बोल देना कि हमको अपना क्वेश्चन पेपर रीड करने का टाइम दिया जाना चाहिए। आपको खुद से बोलना होगा वहाँ बच्चा, हम लोग वहाँ पे आकर आपके लिए नहीं बोल सकते हैं। आप लोग एकदम बोलिए कि हम लोग को क्वेश्चन पेपर टाइम पढ़ने का मिलना चाहिए। सी नितिन राजपाल सर ने बोला in starting fifteen minute you access the question paper for reading. नहीं सर, नहीं मिला है बच्चों को, नहीं मिला है। बहुत कोई को मुझे भी comment किया कि सर हमें नहीं मिला है। तो ये अपकमिंग बच्चों के लिए भी है कि देखिए बच्चा, आपका एग्ज़ाम हो सकता है फर्दर फ्यूचर में ऑनलाइन ही किया जाएगा और आपको भी इंटर और फाइनल में ऐसा कुछ प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकता है। तो इन सब चीज़ों से मैं आपको यही बोलूँगा कि कोई भी दुनिया में कुछ भी हो जाए, आप सब कुछ बोलिएगा, साइड रखिए और हमको क्वेश्चन पेपर पढ़ने दीजिए। पंद्रह मिनट मेरा क्वेश्चन पेपर पढ़ने का मिला, ना कि इंस्ट्रक्शन पढ़ने का। बच्चों को इंस्ट्रक्शन पढ़वाया गया है और आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब अलग ही यहाँ पे मैटर चल रहा है। मैं इस बारे में अब क्या ही बोलूँ। चलिए, इस बार का अटेम्प्ट सारा दिसंबर 21 के बच्चों के लिए बेस्ट ऑफ लक है कि आप लोग निकालिए जैसे तैसे।
जैसे हो रहा है पढ़ पढ़ के निकालिए, एकदम पूरा अपना तरफ से जान लगा दीजिए पढ़ाई में, पढ़ाई में कोई कसर मत छोड़िएगा। हो सके तो इंटर और फाइनल जिनका है वो अपना अटेम्प्ट निकाल ही लीजिए, इतना मेहनत करिए, मैं आपको बोल रहा हूँ। फिर बाद का देखिएगा तो आपका बाद में कॉन्फिडेंस बहुत डाउन हो जाएगा, बच्चों का कॉन्फिडेंस ऐसे ही अभी नेगेटिव में चल गया और आगे जा करके दिक्कत हो सकता है। इसलिए मैं आपको यही मोटिवेट कर रहा हूँ कि इतना अभी पढ़ लीजिए कि इसी बार निकल जाए। I hope आप चीज़ों को समझ गए होंगे। बाकी बच्चों आपके लिए हम अपने सबसे पूरा सपोर्ट करेंगे, पूरा खड़े हैं, हर update सब कुछ ला करके आपको सबसे पहले देने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए कल अपना मैं आपको यही बोलूँगा कि जी जान लगा के क्वेश्चन पेपर पढ़िएगा, ना कि इंस्ट्रक्शन। I hope आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसे ही update नोटिफिकेशन ये चैनल आपको सबसे पहले ला के देने की पूरी कोशिश करता है। Thank you everyone.